हेलो एप्रिवाइन वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल सोलस रिंगार दोस्तों अभी मैं आप लोगों के साथ कुछ टी शर्ट के रिव्यू लेकर आई हूँ जिसे हमने मंगवाया है अजियो से और मैं एक बात बोल दूं कि यह स्पॉंसर वीडियो बिल्कुल भी नहीं ह इन टी शर्ट को मैंने खुद के लिए पर्चेस किया है खुद के पहने के लिए और चलिए अब मैं स्टार्ट कर रहे हूँ वीडियो को तो मुझे कुछ इस तरह के पैकेक में रिसीव हुआ है सभी टी शर्ट को एक एक करके मैं दिखलाऊंगे अक्शुली इसमें कुछ आपर्स अगर चल रहे हैं तो मुझे काफी पस्पे में यह सभी टी शर्ट मिल गए हैं तो अब मैं सभी को पहले निकाल ले रही हूँ फिर मैं एक एक करके आप लोगों को साथ इसके रेव्यू शेयर करते जाऊंगे पहला जो टी शर्ट है वो है नेवी ब्लू कलर का जो कि मुझे बहुत ज्यादा सुन्दर लगा है और यह कुछ इस तरह का है राउंड नेक है बाजू इस तरह का दिया हुआ है आगे में इस तरह है यहां पर लिखा हुआ है होम ऑफिस क्वीन और बैक लेन है इसकी प्रा में मीडियम साइज ही पहनती हूं बट घर में मुझे धीली टहले कपड़े पहनना ज्यादा पसंद है क्योंकि धीले कपड़े ज्यादा कमफर्टेबल होते हैं और खासकर गर्मियों के मौसम में या फिर मानसून के सिजन में धीला कपड़े मुझे ज्यादा अच्छा दिस्रिप्शन बॉक्स में तब में वहां पर लिक दूंगी वैसे मैं आप लोगों को एक बात बतला दूं कि यह पांच टी शर्ट जो मैं दिखलाने वाली हूं वह पांचो मुझे 830 रुपीज में रिसीव हो गय थे जिस डिलीवरी चार्ज नहीं देने पड़े थे और पांचो टी शर्ट मिला कर मुझे 830 रुपीज पेड करने पड़े थे तो यह 299 का है बड़ 299 में नहीं मुझे इसमें भी डिसकाउंट मिला था और यह भी मुझे कम प्राइस में मिल गया था और इसके मेटेरियल की क्वालिटी की बात की जाए तो काफी अच्छे क्वाल लगा और फिसलने वाला कपड़ा बिल्कुल भी इसरा जो टी शर्ट है वह है येलो कलर का जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा है इस तरह से यहां पर पेपर दिया हुआ था और बहुत ही अच्छा वाला कलर है यह एक्तम हल्दी वाला पीला है और रांड नेक है इसका भी बाजू इसका इस तरह से है यहां पर जॉइंड नहीं है और यह वाला पाहने पर भी बहुत अच्छा लुक देता है इस तरह का बाजू और यह भी 2.99 प्राइस की है और इसकी क्वालिटी भी काफी अच्छी है यहां पर सामने में लिखा हुआ है और यहां पर लिखा हुआ है और बैक में इसका पूरा प्लेन है इस तरह से देख लेजिए और कपड़े की अगर सिलाई वेकरा की बात की जाए तो काफी अच्छी सिलाई है काफी मजबूत सिलाई है और अंदर की सिलाई भी मैं यहां पर दिखला दे रही हूँ अंदर भी देख लिजिए इस तरह से इंटरलॉक वाले सिलाई है में बहुत मजबूती से सिला हुआ है तो सिलाई वेगर हटने का तो कोई सवाल ही नहीं है तो यह वाली टी-शिट ही काफी अच्छी है इसके बाद एक ग्रीन कलर की टी-शिट है जो कि एकदम डार्क ग्र अच्छा लगता है और इसके सारे शिट्स मुझे पसंद होते हैं तो इसमें भी पेपर यह वाला दिया हुआ है और सब में टैग लगा ही हुआ है और यह भी देख लिजे इस तरह का है और इसे मैंने एक्स्टा लाट साइच का मंग वालिया है जान बूच के यह और भी हम जान बढ़ी मैं मीडियम पहनती हुँ लेकिन सभी को मैंने लार्ज मंग वाया था और इसे मैंने एक्स्टा लाज मंग वाया और यहां पर भी लिखा हुआ है अच्छा थौर्ट्स लिखे हुए है तो ये भी काफी अच्छी लग रही है मुझे इसके बाद है पींग कलर की टी-शिर्ट यह भी लाट साइज में है और इसकी प्राइस ही 2.99 लिखी हुई है अगर मुझे वह पेपर दिखता है तो मैं आप लोगों को अभी बतलाऊंगे अप्राइस जितना में मुझे मिला है क्योंकि पैकट में होना चाहिए पेप मैं देख लेती है यह पिंग कलर की टी-शिर्ट है और यह भी बहुत ज्यादा अच्छी है इस देखने में इतना ज्यादा सुन्दर है यह क्या बोलूं और मैटेरियल भी काफी अच्छी है इसकी और यहां पर लिखा है फ्रेंट में लाइफ इसन्ट पर्फेक्ट बट य और आप्फिट कैन भी तो इस तरह से यहां पर लिखा हुआ है राउंड नेक है बाजू यहां पर जॉइंट वाला बाजू इस इलो वाले टी-शिर्ट में बाजू एक साथ है दिया हुआ है और बैक इस तरह से है तो यह वाली टी-शिर्ट भी काफी अच्छी है काफी ख आपने के बाद तो इसे भी अपले सकते हैं एक बाद है ब्लैक कलर की टी-शिर्ट ब्लैक लिए तो यह ब्लैक क्लर के शिर्ट है बट टी-शिर्ट नहीं था इसके हमने से परचेस किया है तो यह भी राउंड नेक है बाजु यहां पर जॉइंट में है अप बाजु और इसके फॉरंट में भी अच्छे थॉट्स किछ लिखे हैं अच्छा happiness looks gorgeous on you happiness looks gorgeous on you तो देख लीजे इस तरह से है बैक इस तरह से है इसका तो सभी टी-शिर्ट के बारे में हमने बतला दिया और मुझे लिस्ट भी मिला है लिस्ट को देख कर मैं बतला दे रही हूँ कि मुझे कौन कितना में मिला है मिस कौन सा टी-शिर्ट कितना मिला है तो नेवी ब्लू कलर का जो टी-शिर्ट है वो मुझे मिला है 172 में ने सारी 144 में 144 में मिला है और ब्लैक वाला टी-शिर्ट 168 का है मॉस्टर्ड जो है यलो कलर का वो है 180 का और ग्रीन वाला टीशट है 168 का और पिंक वाला भी 168 का तो मैंने एक बार ही प्राइस बतलाया था मुझे उतना ही याद था मुझे सभी का याद नहीं था इंडिविज्वली तो दोस्तों उम्मीद है कि आज का वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छा लगा हो होगा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज आप इस चैनल को कर लिजगा सब्सक्राइब और बेल आकन को कर लिजगा ही ताकि आने वाले नए ने वीडियो के नोटिफिकेशन आपको हमेशा टाइम पर मिल जाए और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस वीड कर दीजेगा आज की वीडियो को आप लोगों ने देखा आप लोगों को बहुत बहुत धाने रात दोस्तों